Hello and welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे Vaccine efficacy के बारे में। COVID 19 के अगेंस्ट बहुत सारी Vaccine अवेलेबल हो गई हैं। Pfizer है, मॉडर्ना है, स्पुतनिक है रशिया का, AstraZeneca है जिसको ऑक्सफोर्ड ने डेवलप किया है और Serum institute इंडिया का प्रोड्यूस कर रहा है। सबकी अलग-अलग Efficacy बताई जा रही है। Pfizer ने कहा है कि उसके Vaccine की Efficacy है 95%, मॉडर्ना की है 94.5%, स्पुतनिक की 91.6% और AstraZeneca का कहा जा रहा है कि 70 से लेकर 90% तक उसकी Efficacy है। तो इसका क्या मतलब है? क्या इसका ये मतलब है कि एक Vaccine दूसरे से बेहतर है? तो सबसे पहले ये समझ लें कि एक Vaccine को दूसरे से कंपेयर नहीं किया जा सकता और जो भी Vaccine अप्रूव होके आई है सभी Vaccine अच्छी हैं, जो भी अवेलेबल हो आपको ज़रूर Vaccine लगवानी चाहिए। अब समझते हैं यहाँ Efficacy क्या है। डिफिनीशन है इसका, it is a measure of relative risk reduction in the vaccinated arm versus unvaccinated arm. एक रिलेटिव रिस्क रिडक्शन का मेजर है कि कितने लोगों को Vaccine लेने के बाद कोविड हुआ वर्सेस कितने लोगों को बिना Vaccine लिए कोविड हुआ। इसका एक रिलेटिव रिस्क निकाला जाता है और उससे हमें Efficacy पता चलती है। इसको समझते हैं हम लोग Pfizer के डाटा से। तो Pfizer ने टोटल 44,000 लोगों के साथ ट्रायल किया। इसमें से 22,000 लोगों को Vaccine दी गई और 22,000 लोगों को प्लेसिबो दिया गया। प्लेसिबो का मतलब होता है कि दवा नहीं दी जाती है रियल, उसके जगह पे सिंपल कुछ भी टैबलेट्स दिए जाते हैं और ग्रुप में बताया नहीं जाता कि उनको दवा नहीं दी गई है। ट्रायल में ये देखा गया कि जिन लोगों को Vaccine दी गई थी उसमें से 8 लोगों को कोविड हो गया और जिन लोगों को Vaccine नहीं दी गई थी उनमें से 162 लोगों को कोविड हुआ, यानी कि टोटल 170 लोगों को कोविड हुआ। तो रिस्क कैसे मेजर करें, कितने परसेंटेज लोगों को वैक्सीनेटेड ग्रुप में COVID 19 हुआ? तो रिस्क परसेंटेज हम लोग कैलकुलेट करते हैं। वैक्सीनेटेड आर्म में रिस्क परसेंटेज है हमारा 0.036% और प्लेसिबो ग्रुप में हमारा रिस्क परसेंटेज अगर कैलकुलेट करें it will be 0.74%। अब हमें रिलेटिव रिस्क अगर निकालना है, यानी कि कितने लोगों को COVID 19 हुआ वैक्सीनेटेड ग्रुप में वर्सेस कितने लोगों, लोगों को COVID 19 हुआ इन द प्लेसिबो ग्रुप, तो सिंपली डिवाइड कर देंगे। रिलेटिव रिस्क हमारा आएगा 0.049, ये हमारा रिलेटिव रिस्क है। आइडियल Efficacy होती है 1 और 100%। Vaccine की Efficacy निकालने के लिए हम लोग सिंपली 1 माइनस 0.049 कर देते हैं, तो हमारी Efficacy निकल के आती है 95.1%, यानी कि 95.1% लेस चांसेस हैं to get COVID 19 if you are vaccinated.
इसका ये मतलब नहीं है कि पंचानवे परसेंट लोगों को नहीं होगा, इसका मतलब है कि 95.1% less chances that you will get infected और 95.1% less chances that you will transmit it to others और you will get hospitalised. तो ये है Efficacy का मतलब। अब दो चीज़ें और हैं, एक तो Effectiveness का क्या मतलब है और क्या डिफरेंस है Efficacy में। कई बार इन दो वर्ड को आपने सुना होगा इंटरचेंजेबली यूज करने, करते हुए। तो Efficacy आइडियल वर्ल्ड सिचुएशन में होती है और Effectiveness रियल वर्ल्ड सिचुएशन में होती है। आइडियल वर्ल्ड मीन्स कि कंट्रोल ग्रुप है, लैब टेस्टिंग हो रही है, जो ग्रुप है उसमें लोगों की मेडिकल हिस्ट्री एवरीथिंग सब कुछ पता है, तो यहाँ पे Efficacy का मतलब ये है। और रियल वर्ल्ड में कोई चीज़ कैसे परफॉर्म करेगी उसको बोलते हैं हम लोग Effectiveness. दूसरे शब्दों में efficacy is the extent to which a task is achieved, यानी कि कंट्रोल्ड सिचुएशन में किस लेवल तक किसी टास्क को अचीव किया जा सकता है। Effectiveness का मतलब है कि how well a task is achieved, कितने बेहतर तरीके से ये परफॉर्म कर रहा है। और वहीं एक और वर्ड है एफिशिएंसी। एफिशिएंसी का मतलब है कि बेस्ट तरीके से किस तरह से किसी को टास्क को अचीव किया जा सकता है। तो ये अंतर है Effectiveness और Efficacy में। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। ये था Vaccine efficacy और कंफ्यूजन आपका क्लियर हो गया हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और वो बेल आइकन प्रेस कर लीजिए नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay at home, stay healthy. Thanks for watching, have a very nice day.